ओम श्री वेंकटेशाय नमः। मैं professor S V S S Narayana Raju YouTube channel में आप सबका मैं स्वागत करता हूँ। आज संत श्री गोस्वामी तुलसीदास जी द्वारा रचित Sri Ramcharitmanas के अयोध्या कांड से संबंधित और एक पद की व्याख्या अब मैं करने जा रहा हूँ। अब तक क्या हुआ, प्रभु श्री रामचंद्र जी दशरथ जी और कैकेयी माता के पास आकर कैकेयी माता से पूछ रहे हैं कि हे माता, मुझे पिताजी के दुख का कारण कहो, जिससे वही यत्न किया जाए जिससे दुख का निवारण हो। तब माता कैकेयी ने कहा कि हे राम सुनो, दुख का सारा कारण यही है कि राजा का तुम पर बहुत स्नेह हो। इन्होंने मुझे दो वरदान मांगने को कहा था, जो कुछ मुझे अच्छा लगा वही मैंने मांग लिया। उसे सुनकर राजा के हृदय में सोच उत्पन्न हो गया है, क्यों ये तुम्हारे तुम्हारा संकोच छोड़ नहीं सकते हैं। एक ओर तो पुत्र स्नेह है और दूसरी ओर वचन की ममता है। राजा इसी धर्म संकट में पड़ गए हैं। अगर यदि तुम कर सकते हो तो राजा की आज्ञा शिरोधार्य करो और इनके कठिन क्लेश को मिटा दो। अब आगे क्या हुआ, सबसे पहले गोस्वामी तुलसीदास जी के शब्दों में पद देखेंगे, पद के साथ साथ पद की व्याख्या भी करेंगे। निधरक बैठि कहइ कटु बानी, सुनत कठिनता अति अकुलानी। जीभ कमान बचन सर नाना, मनहु महिप मृद लच्छ समाना। जनु कठोरपनु धरे शरीरू, सिकई धनुष विद्या बर बीरू। सब प्रसंगु रघुपति ही सुनाई, बैठी मनहु तनु धरि निटुराई। मन मुस्काई भानुकुल भानु, रामु सहज आनंद निधानु। बोले बचन विगत सब दूषण, मृदु मंजुल जन बाग विभूषण। सुनु जननी सोई सुत बड़ भागी, जो पितु मातु बचन अनुरागी। तनय मातु पितु तोष निहारा, दुर्लभ जननी सकल संसारा।
मुनिगन मिलनु विशेष बन सबहि भांति, हित मोर तेहि महु पितु आयस बहुरी सम्मत जननी तोर। आगे देखिए क्या हुआ, कैकेयी के बारे में इसे बता रहे। निधरक बैठी कहई कटु बानी, सुनत कठिनता अति अकुलानी। जीभ कमान बचन सरनाना, मनहु महिप मृद लच्छ समान। कैकेयी बेधड़क बैठी ऐसी कड़वी वाणी कह रही है, शायद जिसे सुनकर स्वयं कठोरता भी अत्यंत व्याकुल हो उठी। जीभ धनुष है, वचन बहुत से तीर हैं और मानो राजा ही कोमल निशाने के समान है। जनु कठोरपन धरे शरीरू, सिकई धनुष विद्या बर बीरू। सबु प्रसंग रघुपति ही सुनाई, बैठी मनहु तनु धरि निटुराई। अब देखिए स्वयं कठोरपन मतलब श्रेष्ठ वीर का शरीर धारण करके धनुष विद्या सीख रहा है। प्रभु श्री रामचंद्र जी को सब हाल सुनाकर वह ऐसे बैठी हैं मानो निष्ठुरता ही सशरीर धारण किए हुए हो। मन मुस्काई भानुकुल भानु, रामू सहज आनंद निधानु। बोले बचन विगत सब दूषण, मृद मंजुल जन भाग विभूषण। सूर्यकुल के सूर्य स्वाभाविक ही आनंद निदान प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी मन में मुस्कुराकर संपूर्ण दोषों से रहित ऐसे कोमल और सुंदर वचन बोले जो मानो वाणी के भूषण ही थे। सुनो जननी सोई सुत बड़ भागी, जो पितु मातु बचन अनुरागी। तनय मातु पितु तोष निहारा, दुर्लभ जननी सकल संसारा। हे माता जी सुनिए, वही पुत्र बड़भागी महान सौभाग्यशाली है। क्यों? जो माता पिता के वचनों का पालन करने वाला है। मतलब अब आज्ञा पालन के द्वारा माता पिता को संतुष्ट करने वाला पुत्र हे जननी सारे संसार में दुर्लभ है। मुनिगण मिलनु विशेष बन सबहि भांति हित मोर। तेहि महु पितु आयस बहुरी सम्मत जननी तोर। वन में विशेष रूप से मुनियों का मिलाप होगा, जिसमें मेरा सभी प्रकार से कल्याण है। उसमें भी फिर पिताजी की आज्ञा है और स्वयं हे जननी आपकी सम्मति भी है। यहाँ आमतौर पर माना जाता है, अयोध्या जी में यह प्रचलित उक्ति है कि माता कैकेयी जी के मन में प्रभु श्री रामचंद्र जी के प्रति विशेष श्रद्धा और भक्ति भी है कहते हैं। लेकिन यहाँ राम कह रहे हैं कि हे माँ, यह सत्य हुआ, क्योंकि अब मुझे दुर्लभ और हमेशा कठिन समस्याओं से जूझने वाले इस राज्याभिषेक पट्टाभिषेक से मुक्ति दिला के आराम से ज्ञान आर्जन करने के लिए मुनियों ऋषियों से और ऐसे मिलने के लिए ऐसे सुअवसर आपने प्रदान किया, आपको धन्यवाद। ये प्रभु श्री रामचंद्र जी की भक्त वत्सलता, कृपा निदान क्या नहीं भगवान सब जानते हैं। अब इस सब इस पद का और एक बार मैं संक्षेप में बताना चाहता हूँ। अब क्या हुआ, कैकेयी बेधड़क बैठी हुई ऐसी कड़वी वाणी कह रही हैं जिसे सुनकर स्वयं कठोरता भी अत्यंत व्याकुल हो उठी। रानी की जीभ धनुष है, वचन बहुत से तीर हैं और मानो महाराज दशरथ जी उन तीरों के कोमल निशान के समान हैं। सारे साज सामान के साथ मानो कठोरता ने सशरीर धारण किया है और वह श्रेष्ठ वीर धनुष विद्या सीख रहा है। श्री प्रभु श्री रामचंद्र जी को सब प्रसंग सुनाकर वह ऐसे बैठी हैं मानो स्वयं निष्ठुरता ही शरीर धारण कर बैठी हो। स्वभाव से ही आनंद निदान सूर्यकुल के सूर्य प्रभु श्री सीतारामचंद्र स्वामी जी मन में मुस्कुराकर ऐसे कोमल मधुर और सब दोषों से रहित वचन बोले जो मानो अर्थात सरस्वती के ही भूषण ही थे। हे माता सुनिए, वही पुत्र बड़ा भाग्यवान और सौभाग्यवान है। क्यों? जो अपने माता पिता के वचनों के अनुरागी है। माता पिता को संतुष्ट करने वाला पुत्र माता सारे संसार में दुर्लभ है। वन में भी मेरा सभी प्रकार से हित होगा। वहाँ मुख्य तो मुनि मंडली से मिलना होगा, उस पर भी पिताजी की आज्ञा और हे जननी तुम्हारी सम्मति है। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्रीमन्नारायण, जय श्री राम।